नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल GOV News में। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको महत्वपूर्ण और ताजा खबरें बताने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा ध्यान से और अंतिम तक जरूर देखें। दोस्तों, लोकसभा के बाद राज्यसभा में तीन तलाक बिल पास हो चुका है। जानिए अब तीन तलाक देने पर क्या होगा एक्शन। जी हां दोस्तों, मुस्लिम महिलाओं को तीन तलाक से निजात दिलाने वाले वादे को मोदी सरकार ने पूरा कर दिया है। तीन तलाक बिल 2019 महिला अधिकार संरक्षण कानून पर संसद ने दोनों सदनों की मुहर लगा चुकी है। अब राष्ट्रपति की मुहर लगने की यह कानून प्रस्तावित हो जाएगा। इसके बाद एक समय में अपनी पत्नी को तलाक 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 कहना अपराध होगा और आरोपी को तीन तलाक तक कैद और उसे जुर्माना भुगतना पड़ सकता है। जी हां दोस्तों, तीन तलाक देने पर यह प्रावधान होगा। मौखिक, लिखित या किसी अन्य माध्यम से कोई पति अगर एक बार अपनी पत्नी को तीन तलाक देता है तो वह अपराध की श्रेणी में आएगा। तीन तलाक देने पर पत्नी स्वयं या उसके करीबी रिश्तेदार ही इस बारे में उसे केस दर्ज करा सकेंगे। महिला अधिकार संरक्षण कानून 2019 बिल के मुताबिक एक समय में तीन तलाक देना अपराध है, इसीलिए पुलिस बिना वारंट के तीन तलाक देने वाले आरोपी पति को गिरफ्तार कर सकती है। एक समय में तीन तलाक देने पर पति को तीन साल तक कैद और जुर्माना दोनों देना पड़ सकता है। मजिस्ट्रेट कोर्ट में इसे जमानत मिल जाएगी। मजिस्ट्रेट बिना पीड़ित महिला का पक्ष सुने बगैर तीन तलाक देने वाले पति को जमानत नहीं देंगे। तीन तलाक देने वाले पति और उनके बच्चे की भरण पोषण का खर्च मजिस्ट्रेट तय करेंगे, जो पति को देना होगा। तीन तलाक पर बने कानून में छोटे बच्चों की निगरानी या रखवाली उसकी मां के पास रहेगी। नए कानून में समझौते के विकल्प को भी रखा गया है। हालांकि पत्नी की पहल पर ही यह समझौता होगा, लेकिन मजिस्ट्रेट द्वारा उसे शर्तों को पूरा करना होगा। जी हां दोस्तों, अगली खबर में आपको बता दें कि कर्नाटक में बीजेपी सरकार ने क्यों रद्द की टीपू सुल्तान की जयंती, जाने यह पूरा विवाद। जी हां दोस्तों, सत्ता में लौटने के तीन दिनों के अंदर कर्नाटक की बीजेपी सरकार ने सरकारी कार्यक्रम के तौर पर मनाई जाने वाली टीपू सुल्तान की जयंती को रद्द कर दिया है। टीपू सुल्तान की जयंती समारोह का आयोजन कांग्रेस शासन के दौरान साल 2015 से हो रहा था। टीपू सुल्तान पूर्ववर्ती मैसूर साम्राज्य के 18वीं सदी का विवादित शासक था। आपको बता दें कि बीजेपी और दक्षिणपंथी संगठनों के विरुद्ध के बीच सिद्धार्थ रमैया के नेतृत्व वाली तत्कालीन कांग्रेस सरकार ने 2015 में टीपू सुल्तान के अवसर पर 10 नवंबर को वार्षिक समारोह के आयोजन की शुरुआत की गई थी और एच डी कुमारस्वामी के नेतृत्व वाली कांग्रेस जेडीएस की गठबंधन सरकार ने भी इसे जारी रखा था। आपको बता दें कि राज्य में विराजपेट के विधायक केजी बपैया ने सीएम सिद्धार्थ रमैया को पत्र लिखकर के राज्य में कन्नड़ और संस्कृति विभाग की तरफ से आयोजन किए जाने वाले इस समारोह को रद्द करने का अनुरोध किया है। पत्र में उन्होंने ऐसे समारोह को लेकर के विशेषाधिकार कोडागु जिले में होने वाले विरोध को बारे में बताया है। विधायक ने कहा है कि समारोह के दौरान हिंसा की घटनाएं हो रही है और इसे दोहराया नहीं जाना चाहिए। गौरतलब है कि साल 2015 में इससे पहले आधिकारिक योजना के दौरान कोडागु जिले में व्यापार और प्रदर्शकों और हिंसकों के विश्व हिंदू परिषद के कार्यकर्ता और कपाट की मौत हो गई थी, जिसमें से बीजेपी और दक्षिणपंथी संगठन टीपू की धार्मिक कट्टरपंथी बताते हुए जयंती समारोह पर कड़ा विरोध करते हुए उन्हें बता रहे थे। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री सिद्धारमैया का कहना है कि टीपू कोई भी शख्सियत नहीं थे जो सिर्फ अल्पसंख्यक समुदाय के थे, बल्कि वह तो मैसूर के राजा थे जिन्होंने ब्रिटिश हुकूमत के खिलाफ लड़ाई लड़ी। वह एक महान देशभक्त थे। टीपू सुल्तान के तत्कालीन मैसूर राज्य में विकास के लिए काम किया है। के आर एस बांध की नींव उन्होंने ही शासन के दौरान रखी गई थी। उन्होंने उद्योगों, कृषि और कारोबार के विकास के लिए भी अच्छा काम किया है, क्योंकि वह एक स्वतंत्र सेनानी थे। इसी मंशा से हमने जयंती मनाने का फैसला लिया था। बीजेपी ने दुर्भावना से प्रेरित होकर के और अल्पसंख्यकों के प्रति अपनी नफरत की भावना के कारण ऐसा किया है। पूर्ववर्ती मैसूर साम्राज्य के शासक Tipu Sultan East India Company के कट्टर सूत्र माने जाते थे। सन 1799 ईस्वी में श्रीरंगपट्टनम में अपने किले को बचाने के क्रम में ब्रिटिश बलों के खिलाफ लड़ते हुए उनकी मौत हो गई थी। टीपू सुल्तान की हालांकि कोडारू जिले में विवादित शख्सियत माना जाता है, क्योंकि कोडावस समुदाय के लोगों का यह मानना है कि टीपू के शासक के दौरान हजारों कोडावास पुरुषों और महिलाओं के यातना दी गई थी और उनकी हत्या की गई थी और उन्हें जबरन इस्लाम कबूल करवाया गया था। टीपू पर दिवाली के दिन ही मांड्या जिले में मेलकोट शहर में मंदिर में मयंडन अयम की फांसी देने का भी आरोप लगाया जाता है, क्योंकि उन्होंने मैसूर के तत्कालीन साम्राज्य का भी समर्थन किया था। क्योंकि कई इतिहासकार टीपू को एक धर्मनिरपेक्ष और आधुनिक शासन मानते हैं जिसके ब्रिटिश शासन के खिलाफ जंग लड़ी थी। कुछ कन्नड़ संगठन जिन्हें कि कन्नड़ विरोधी मानते हैं, उनका आरोप है कि टीपू के स्थानीय भाषा की जगह उन्हें फारसी में तरजीहत दी गई थी। जी हां दोस्तों, अगली खबर आपको बता दें कि उन्नाव रेप केस 10 नामजदों में एक योगी सरकार के मंत्री का दामाद और बाकी रुतबे वाले हैं। जी हां दोस्तों, उन्नाव रेप पीड़िता के कार एक्सीडेंट मामले में पुलिस ने भाजपा विधायक कुलदीप सेंगर समेत 10 को नामजद किया है। इनमें से एक नामजद योगी सरकार के मंत्री का दामाद है और साथ ही वो नवाबगंज से ब्लॉक प्रमुख भी है। इसके अलावा नामजद की लिस्ट में आरोपी विधायक का भाई सेना का रिटायर्ड जवान है, वकील और ठेकेदार भी इसमें शामिल है। आपको बता दें कि रेप पीड़िता के चाचा महेश सिंह की शिकायत पर पुलिस ने एफआईआर दर्ज की है। इस मामले में नामजद अरुण सिंह फतेहपुर जिले के हुसैनगंज विधानसभा क्षेत्र से विधायक और योगी सरकार में कृषि राज्य मंत्री रविंद्र प्रताप सिंह उर्फ झुन्नू सिंह के वो दामाद हैं। अरुण सिंह नवाबगंज के ब्लॉक प्रमुख हैं। उनकी सियासी पकड़ काफी मजबूत मानी जाती है। वह आरोपी विधायक कुलदीप सेंगर के करीबी माने जाते हैं और उन्हें कई बार बड़े नेताओं और अफसरों के बीच भी देखा गया है। उन्नाव रेप पीड़िता के कार एक्सीडेंट मामले में विधायक कुलदीप सेंगर के भाई मनोज सेंगर के नामजद इसमें किया गया है। मनोज क्षेत्र में नामजद के मशहूर हैं। उनकी क्षेत्र में अच्छी खासी पैठ है। उन्हें शहर में बड़े ठेकेदार में गिना जाता है। रेप पीड़िता के पिता को बुरी तरह से पीटने का आरोप मनोज सेंगर पर ही लगा है। आपको बता दें कि चौतरफा दबाव के बाद यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ ने सीबीआई जांच की सिफारिश की मंजूरी दे दी थी। मंगलवार को केंद्र की ओर से भी इस मामले की जांच सीबीआई से कराने की मंजूरी दे दी है। पीड़िता के परिजनों के पूरे मामले की सीबीआई जांच करने की मांग की थी। उन्नाव रेप कांड की चिट्ठी का खुलासा होने पर सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश सक्रिय हो गए हैं और सीआईजे रंजन गोगोई ने सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्रेशन की पूरी तरीके से रिपोर्ट मांगी है। मीडिया में बलात्कार पीड़ित के घर वालों की सीजेआई के नाम लिखी गई चिट्ठी का फिर जस्टिस गोगोई ने रिपोर्ट मांगी है। सीजेआई ने पूछा है कि यह चिट्ठी कब सुप्रीम कोर्ट में आई है और कैसे आई। जी हां दोस्तों, अगली खबर आपको बता दें कि कर्ज के बोझ से हार गए विजय सिद्धार्थ, 36 घंटों के बाद नेत्रावती नदी में मिला शव। जी हां दोस्तों, करीब 36 घंटों के तलाश कैफे कॉफी डे के मालिक विजय सिद्धार्थ को लेकर के जो आशंका जताई जा रही थी, आखिरकार वो सच साबित हो गई। पुलिस ने नेत्रावती नदी से उनके शव को बरामद किया है। पुलिस तटरक्षक बल, गोताखोरों और मछुआरों समेत करीब 200 लोगों की टीम नेत्रावती नदी में सिद्धार्थ को ढूंढने में जुटी हुई थी। सिद्धार्थ के लापता होने के बाद से उनके आत्महत्या करने की आशंका जताई जा रही थी। विजय सिद्धार्थ का शव मिलने को लेकर के मंगलुरु पुलिस कमिश्नर संदीप पाटिया ने कहा है कि हमें सुबह में एक शव मिला है जिसकी पहचान की गई है। हमने परिजनों को इसकी खबर दे दी है और शव को वेनलॉक हॉस्पिटल में शिफ्ट कर दिया है ताकि इस मामले की पूरी जांच हो सके। आपको बता दें कि करीब 3000 करोड़ रुपए के ज्यादा की कंपनी कैफे कॉफी डे के मालिक और पूर्व विदेश मंत्री एस एम कृष्णन के दामाद विजय सिद्धार्थ सोमवार की शाम से अचानक लापता हो गए थे। रिपोर्ट के मुताबिक 29 जुलाई यानी सोमवार को मैंगलोर आ रहे थे और उसी रास्ते में शाम करीबन साढ़े छह बजे गाड़ी से उतर गए और नेत्रावती नदी पर बने पुल पर टहलने लगे। वो टहलते टहलते वहां से लापता हो गए, जिसके बाद उनकी मोबाइल भी स्विच ऑफ आ रही थी। विजय सिद्धार्थ के ड्राइवर बसवराज पटेल ने उनके बॉस के साथ गुजरे आखिरी घंटे की कहानी मीडिया से शेयर की है। ड्राइवर ने कहा है कि जब इनोवा मेन मैंगलुरु सर्किट में घुस रही थी तो विजय सिद्धार्थ ने कहा है कि बाइक और मुड़ा लो और साइड कर लो। ड्राइवर ने कहा है कि हम लोग केरल हाईवे पर पहुंच गए थे और 3 से 4 किलोमीटर तक चले थे। ड्राइवर ने आगे कहा कि रास्ते में एक पुल पर उन्होंने मुझे रुकने को कहा और कहा कि तुम पुल के किनारे पर रहना, मैं घूम करके वापस आऊंगा। जब तक मैं कार के नीचे उतरा ही था तभी उन्होंने कहा कि तुम कार में ही रहो और पुल के दूसरे किनारे पर वो चले गए।
विजय सिद्धार्थ के लापता होने के बाद उनका एक खत भी सामने आया था, जिसमें से उन्होंने कर्ज के बोझ और मुश्किल परिस्थितियों में आगे हार मानने के बाद उसमें लिखी गई है। सिद्धार्थ ने बोर्ड ऑफ डायरेक्टर और कैफे कॉफी डे परिवार को संबोधित करते हुए यह पत्र लिखा था, जिसमें से सैंतीस साल तक कड़ी मेहनत से काम करने के दौरान कंपनी को करीबन तीन हजार नौकरियां पैदा की है, लेकिन मैं अपनी तमाम कोशिशों के बावजूद मुनाफे का बिजनेस खड़ा नहीं कर सका। सिद्धार्थ ने कहा है कि इस कंपनी को मैंने अपना सब कुछ दिया है। मैं उन लोगों को निराश करने में काफी मैं क्षमा मांगता हूं जिसमें से मुझे भरोसा जाता है। मैं बहुत लंबे वक्त से यह लड़ रहा हूं, लेकिन मैं अपनी तमाम कोशिशों के बावजूद मुनाफे का बिजनेस खड़ा नहीं कर सका। सिद्धार्थ ने लिखा है कि इस कंपनी को मैंने अपना सब कुछ दिया है। मैं उन लोगों को निराश करने के लिए माफी मांगना चाहता हूं जिन्होंने मुझे भरोसा जताया है।